नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, जैसे कि आपने थंबनेल में देख लिया, भारत बहुत बड़े प्लान लेकर चल रहा है 2025 तक। पूरी आर्मी को, एयरफोर्स को और साथ ही नेवी को पूरी तरह से मॉडर्न बनाने की बात हो चुकी है, बिल्कुल तय हो चुका है प्लान और क्या क्या भारत खरीदेगा क्या क्या बना रहा है और क्या क्या किस चीज़ को मॉडर्न कर रहा है, पूरी डिटेल दे दूँगा इस छोटी सी वीडियो में। अगर मैं सारी परचेसेस जितनी जितनी खरीदारी कर रहा है, अगर मैं सारी की आपको बताने लग जाऊँ तो शायद ये वीडियो पचास मिनट से कम का नहीं बनेगा, लेकिन मैं इस छोटी सी वीडियो में ही बहुत ज़्यादा चीज़ें ऐड करने की कोशिश करूँगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू कर लेते हैं, लेकिन उससे पहले मेरी रिक्वेस्ट है, जैसे कि मैंने कल की वीडियो में भी कहा था कि अगर बहुत सारे कमेंट ऐसे आ रहे हैं अब भी कि जी उस पर वीडियो बना दो, इस टॉपिक पे, मैंने बहुत सारे टॉपिक पे वीडियो बना रखे हैं, करीबन 103 वीडियो है, आप जाकर एक बार चेक कीजिए, सारी लगभग हिंदी में ही है, आप जाकर देख सकते हैं। हर छोटी सी छोटी बड़ी सी बड़ी चीज़ की मैंने वीडियो बना रखी है। अगर फिर भी आपको नहीं मिलता तो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। तो फिलहाल अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिए ताकि आप कोई वीडियो मिस ना कर सके, और साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाइएगा, उससे क्या होगा कि जब भी नई वीडियो आएगी तो आपको उसका अपडेट मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को अपनी शुरू कर लेते हैं। तो दोस्तों, खबर यह है कि ब्लूमबर्ग एक बहुत ही प्रतिष्ठित न्यूज़ मैगजीन है, बहुत ही प्रतिष्ठित न्यूज़ चैनल भी है यूएस का, तो उसने एक रिपोर्ट छापी है। रिपोर्ट ये है कि जो नरेंद्र मोदी लेड गवर्नमेंट है इंडिया में, ये 250 बिलियन डॉलर खर्च करने वाली है 2025 तक, सिर्फ और सिर्फ मॉडर्नाइजेशन पे। मैं पूरा बजट नहीं बता रहा हूँ अगले पाँच साल का, वो तो नॉर्मली ढाई सौ तीन सौ बिलियन होने वाला है, लेकिन सिर्फ और सिर्फ जो सिर्फ मॉडर्नाइजेशन को हर तरीके से मॉडर्न नए नए हथियार दिए जाएंगे, जिससे कि आर्मी और ज़्यादा अटैकिंग और और ज़्यादा एग्रेसिव बन सके, और उसके लिए पूरी तैयारी कर ली गई है। तैयारी ऐसे है कि अभी भारत डेढ़ सौ स्पाई इजरायली ड्रोन खरीदने वाला है, साथ ही करीबन 600 अनमैन्ड एयर व्हीकल्स खरीदे जाने हैं, जिससे कि जो पूरी कश्मीर की और साथ ही जो पूरी चाइना बॉर्डर है ये पूरी तरह से सीज कर देगा भारत। हर मूवमेंट पर नज़र रखी जाएगी। मतलब कि अभी देखा होगा उत्तराखंड में दो दिन एक दिन पहले ही कुछ जो चाइनीज़ जो सोल्जर थे वे भारत की सीमा में घुसाए, उन्होंने चाइनीज़ झंडा लहराया और चले गए। तो इस चीज़ को पूरी तरह से अवॉइड कर देगा भारत। साथ ही एक और बड़ी न्यूज़ ये है कि भारत अमेरिका से एवेंजर ड्रोन भी खरीदने वाला है। जी हाँ, एवेंजर ड्रोन, इसकी पूरी डिटेल की वीडियो आज शाम को आपको मिल जाएगी, वो जरूर देखिएगा। हालांकि इसका ही एक मतलब कि एक और वर्जन है प्रीडेटर ड्रोन, जिसे भारत ऑलमोस्ट खरीदने ही वाला है, उसकी वीडियो मैंने ऑलरेडी बना दी है, आप चैनल पर जाकर सब्सक्राइब कर सकते हैं, चैनल पर जाकर आप देख सकते हैं, या फिर predator drone Hindi knowledge show आप सर्च कर सकते हैं, वो आ जाएगा, वो भी देखिएगा। साथ ही शाम को एक वीडियो आएगी, उसे भी आप देख सकते हैं, आप समझ जाएंगे कि क्या चीज़ है एवेंजर ड्रोन। Is normal चीज़ नहीं है, वो बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है और उसे करीबन सौ की तादाद में खरीदा जा रहा है। उसके लिए बिलियंस ऑफ डॉलर्स भारत खर्च करने को तैयार है। जी हाँ, साथ ही भारत एमएमआरसी डील का आपको पता ही है, उसके अंदर 114 फाइटर जेट भी भारत खरीदने वाला है, यानी कि भारत बहुत ज़्यादा अटैकिंग होने वाला है फिलहाल, और भारत पूरी तरह से तैयार है नंबर वन बनने के लिए एशिया में। दरअसल इस सब की शुरुआत हुई बालाकोट स्ट्राइक के बाद जब भारत पूरी तरह से हरकत में आया। देखिए, बालाकोट स्ट्राइक में भारत ने अपने सभी टारगेट को हासिल कर लिया था, लेकिन ये भी एक सच्चाई है कि हमने एक फाइटर जेट अपना खो दिया, जो नॉर्मली नहीं होना चाहिए था, क्योंकि भारत एक बहुत ही बड़ी और बहुत ही एक प्रोफेशनल आर्मी है। वो सिर्फ जो भी हुआ था, जो हमने टारगेट अचीव किए थे, वो किसी हमारी जो फाइटर जेट है उसकी काबिलियत से नहीं हुए थे, वो हुए थे हमारे जो पायलट हैं इनकी काबिलियत की वजह से। तो क्योंकि हमारे जो फाइटर जेट पुराने हैं तो उन्हें पूरी तरह से रिप्लेस कर दे करना चाहता है भारत। करीबन 400 की कमी है भारत में, 400 से साढ़े चार सौ की एक सौ चौदह एम एम आर सी से कंप्लीट होंगे, जिसके बाद और ज़्यादा खरीदे जाने वाले हैं। खबर ये भी है कि भारत कुछ पुराने जैसे कि जापान है उनसे भी कुछ खरीदने वाला है, उसके ऊपर भी मैं आपको डिटेल में समझा दूंगा अलग वीडियो में, क्योंकि ये तो वीडियो नहीं तो बहुत लंबी बन जाएगी। साथ ही ये ड्रोन इतनी बड़ी संख्या में इसलिए खरीदे जा रहे हैं क्योंकि भारत चाहता है करीबन 24 घंटे निगरानी बॉर्डर्स पर। जो प्रीडेटर ड्रोन है, देखिए वो बड़ा ड्रोन है और वो महंगा ड्रोन है, वो करीबन 22 से 23 के उसमें खरीदे जा रहे हैं, लेकिन वो उड़ सकता है, वो करीब उसकी मतलब जो फ्लाइट आवर है वो 24 घंटे प्लस है, करीबन 30 घंटे से भी ज़्यादा वो उड़ सकता है, यानी एक दिन से ज़्यादा। तो वो अकेला 24 घंटे कर सकता है। लेकिन भारत अब छोटे छोटे ड्रोन जो कैमरा स्पाई ड्रोन है वो खरीदने वाला है, जिससे कि जो प्रीडेटर ड्रोन को सिर्फ और सिर्फ सर्विलांस और अटैक में ही इस्तेमाल किया जा सके। यानी कि जैसे कि कहीं बालाकोट स्ट्राइक होगी तो अगली बार प्रीडेटर ड्रोन ही इस्तेमाल होगा, क्योंकि वो एक अटैकिंग, नेचुरल अटैकिंग ड्रोन है वो, तो भारत इसलिए उसे खरीद रहा है। इसके अलावा बहुत सारे टैंक, आर्टिलरीज और बहुत सारी अलग अलग चीज़ें भी भारत खरीदने के लिए पूरी तरह से टेंडर जारी करने वाला है। साथ ही एस फोर हंड्रेड अब भारत आने ही वाली है, यह बात श्योर है, कोई डील कैंसिल नहीं होने वाली, भले यूएस का कितना प्रेशर हो, जिससे कि हमारा डिफेंस मजबूत होगा, बहुत मजबूत होगा अगेंस्ट चाइना एंड पाकिस्तान, क्योंकि उन दोनों के पास एस फोर हंड्रेड का तो जवाब बिल्कुल नहीं है। इसके अलावा अमेरिका से शील्ड भी खरीदी जा रही है, जिससे कि हम अपने शहरों को प्रोटेक्ट कर सकें। वो बहुत ही हाई एंड चीज़ है, क्योंकि आप देखिए वो शील्ड इतनी इतनी मतलब कि प्रिसाइजली एक कंप्लीट डिफेंस इक्विपमेंट है, क्योंकि वो वाशिंगटन डीसी को प्रोटेक्ट करता है। तो सोचिए वो जब भारतीय सिटी को प्रोटेक्ट करेगा तो वो भी पूरी तरह से सुरक्षित रहेंगी हंड्रेड परसेंट। साथ ही एक यह भी बात है कि 36 राफेल जब भारत आएंगे तो उससे भी भारत की एक जो ताकत है वो बढ़ेगी, लेकिन हमें फ़िलहाल 36 से बहुत ज़्यादा चाहिए, 100 से 114 इस एम एम आर सी में कंप्लीट होंगे। और कहा जा रहा है कि इसके बाद भी भारत खरीदना और जारी रखेगा, इससे कि भारत के जितने भी कहीं भी कमी है तो उस चीज़ को पूरा किया जा सके, एयरफोर्स को पूरी तरह से सुदृढ़ किया जा सके। इसके अलावा खबर ये भी है कि एम का ओरा प्रोजेक्ट को अब बहुत ही रैपिडली और बहुत ही रेडिकली आगे बढ़ाया जाएगा, ताकि उन्हें बहुत समय से भी पहले, फिलहाल एम का की खबर यह है कि एम का प्रोजेक्ट 2030 तक होगा, लेकिन उसे कहा जा रहा है कि 2-3 साल पहले भारत हर हाल में कंप्लीट करना चाहता है। इसके अलावा तेजस एम के टू, उसकी भी अपडेट आई है कि उसके ऊपर मैं वीडियो बना के पूरा बताऊंगा, क्योंकि वो डेडिकेटेड वीडियो चाहिए, उसके अंदर बहुत सारी चीज़ें निकल के आई हैं। उसे भी भारत करीबन समय से 1 से 2 साल पहले ही कंप्लीट कर लेना चाहता है। ये बहुत ही अच्छी चीज़ है, क्योंकि अगर ये तीनों प्रोजेक्ट पूरे होंगे तो भारत एक अपने आप में एक जो डिफेंस का एक्सपोर्टर बन के उभरेगा, ना कि इम्पोर्टर। ये एक बहुत ही चीज़ होगी, बेहतरीन चीज़ होगी, जिससे कि भारत की एक अलग ही छवि बन के उतरे उभरेगी विश्व पटल पर। साथ ही ये चाइना को भी जवाब होगा, जो पिछले 10 साल में करीबन अस्सी फ़ीसदी अपना बजट को बढ़ाता रहा है। टोटल अगर उनका बजट अभी देखें तो पर ईयर वो ढाई सौ से प्लस बिलियन डॉलर वो खर्च करते हैं। लेकिन वो उनका टोटल बजट होता है, भारत जो ढाई सौ बिलियन खर्च करेगा, ये सिर्फ़ और सिर्फ़ खरीदी के लिए होंगे मतलब कि जो मॉडर्नाइजेशन के लिए, जैसे कि बुलेट जैक जो बुलेट प्रूफ जैकेट होंगे, हेलमेट होंगे तो इनके लिए राइफल्स होंगी नई नई, इन पर भारत खर्च करेगा, ना कि जैसे कि सैलरीज ये अलग होगी उससे, उन ढाई सौ बिलियन से अलग होगी, इस बात को भी मैं श्योर कर देता हूँ, जो ऐसा आर्टिकल में लिखा है, यानी कि भारत जो बजट होता है, फ़िलहाल सात से आठ बिलियन पर ईयर होता है खर्च के लिए, लेकिन अब वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा मतलब कि सिर्फ़ और सिर्फ़ खरीदी के लिए, जो नई नई इक्विपमेंट भारत खरीदेगा। इसके अलावा आप जानते हैं कि भारत अपाचे और चिनूक जैसे बड़े और बेहतरीन हेलीकॉप्टर खरीद चुका है और उनकी डिलीवरी भी शुरू हो चुकी है भारत को मिलने शुरू हो चुके हैं। तो ये भी एक बेहतरीन परचेजेस थी। तो दोस्तों, फ़िलहाल इसके लिए यही अपडेट था। मैं और लंबी वीडियो बनाना चाहता इसकी चीज़ के ऊपर, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि हर एक चीज़ आपको मैं अलग अलग बताऊँ, जिससे कि आप अच्छे से जो डीपली समझना चाहते हो चीज़ों को वो समझा सकूँ मैं। आने वाले दिनों में आपको सारी वीडियो मिलती चली जाएँगी मतलब कि एक के बाद एक। शाम को एक वीडियो आने वाली है, वो जरूर देखिएगा एवेंजर ड्रोन के ऊपर, मैं पूरी डिटेल उसमें दूँगा। साथ ही आप प्रीडेटर ड्रोन की वीडियो जरूर देखिएगा, आप समझ जाएँगे कि प्रीडेटर ड्रोन है क्या। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.